Hey guys, welcome to I G commerce classes. So कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे से होंगे और अच्छे से अपने एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे होंगे। सो, स्टूडेंट्स की डिमांड पे ये लेक्चर लेके आ गई हूँ मैं, that is all about Ramsar sites, because current में ये आपका टॉपिक बहुत ट्रेंडिंग में चल रहा है। आपका इस टॉपिक में से क्वेश्चन बनने की पूरी पूरी प्रोबेबिलिटी है। ओके, सो एक क्वेश्चन तो आप मान के चलिए डेफिनेट इस लेक्चर में से आपको मिलने वाला है, और एक नंबर की वैल्यू क्या है ये तो आप सभी को पता ही है, ठीक है। तो एंड तक इस ज़रूर वीडियो को ज़रूर देखिएगा ताकि आपके सारे पॉइंट्स क्लियर हो जाएं। हम इसका स्टैटिक का पार्ट भी कवर करते हुए चलेंगे ताकि रामसर के रिलेटेड आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो स्टार्ट करने से पहले अगर आपको इन क्वेश्चंस में से कोई भी आंसर आता है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, वरना जैसे जैसे वीडियो आगे बढ़ेगी तो आपको इन सब क्वेश्चंस के आंसर मिलते चले जाएंगे, ठीक है। तो विश्वास रखिए ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है साबित, ठीक है। तो किस उल्टे तरीके से मैंने बोल दिया मगर चलता है, ठीक है। तो सबसे पहले चलेंगे हम क्वेश्चन नंबर वन पे, जो हमने लिखा है what is a Ramsar site, ठीक है। तो हम रामसर साइट के बारे में पढ़ने तो जा रहे हैं, मगर पहले ये तो पता होना चाहिए रामसर साइट होती क्या है, ठीक है, और रामसर कन्वेंशन क्या है। बात तो हमने बड़ी बार सुनी है, ठीक है। तो पूरा कंसेप्ट हम यहाँ पे जान लेंगे, ठीक है। जिसको किसी इस टॉपिक के बारे में ज़ीरो भी नहीं पता है तो वो भी इस टॉपिक के एंड में इस सब के बारे में जान लेगा। फिर आता है when did India become part of the Ramsar convention, ठीक है। तो रामसर कन्वेंशन का इंडिया का पार्ट बना, ये भी इंपॉर्टेंट है। फिर वर्ल्ड वेटलैंड डे जो है वो कब सेलिब्रेट किया जाता है, और न्यूली एडेड वेटलैंड्स कौन कौन सी हैं, उनके नाम क्या है, उनकी स्टेट कौन सी है, ठीक है, ये भी हम यहाँ पे कवर करते हुए चलेंगे। मगर अगर आपको इन सब में से कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप आंसर में वो आंसर लिखेंगे, आंसर में नहीं लिखेंगे, आप कमेंट सेक्शन में वो आंसर लिखेंगे, ठीक है। सो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है। ओके, सो अभी जो टोटल नंबर ऑफ वेटलैंड्स हमारी कितनी हो गई हैं, टोटल नंबर ऑफ एरिया कितना है वेटलैंड के अंदर, वो लार्जेस्ट वेटलैंड कौन सी है, स्मॉलेस्ट वेटलैंड कौन सी है, फर्स्ट रामसर साइट जो इंडिया में एड ऑन हुई थी वो कौन सी है, इवन हम वर्ल्ड की जो पहली रामसर साइट है वो भी देखते हुए चलेंगे, और कौन सी जो इंडियन स्टेट है जिसमें most number of Ramsar sites हैं ये भी हम कवर करते हुए चलेंगे, ठीक है। और इवन आपको यहाँ पे ज़्यादा ही मिलेगा, इसे कम नहीं मिलेगा, ठीक है। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं सबसे पहले रामसर साइट पे। सो स्टूडेंट्स, रामसर साइट को पढ़ने से पहले आपको वेटलैंड पता होना चाहिए क्या है, ठीक है। वेटलैंड, ठीक है, आप समझ पा रहे होंगे। तो इसमें क्या होता है कि लैंड जो है ना वो वाटर से कवर होती है, वाटर से कवर होती है, पूरे साल भी हो सकती है या साल के कुछ हिस्सों में वो पानी से ढकी हुई हो सकती है। ऐसी लैंड जो पानी से ढकी हुई होती है उसको वेटलैंड बोलते हैं। प्लस इसमें इंपॉर्टेंट ये है कि ये एक्वेटिक पर प्लस टेरेस्ट्रियल जो जो इकोसिस्टम है, जो ऑर्गेनिज्म है, उनको ये सपोर्ट करती है, ठीक है। तो वेटलैंड क्या हो गई, ऐसा लैंड, ऐसा एरिया हो गया जो पानी से ढका हुआ होता है और जो एक्वेटिक प्लस टेरेस्ट्रियल जो इकोसिस्टम है उसको सपोर्ट करता है, ठीक है। सो रामसर साइट क्या है, बेसिकली इन्हीं वेटलैंड का कंजर्वेशन होता है इसके अंदर, ठीक है। सो एनी वेटलैंड साइट जो कि लिस्ट की गई है under Ramsar convention, okay. So Ramsar convention क्या है, एक इंटरनेशनल ट्रीटी है जिसके अंदर Ramsar Sites को प्रोटेक्ट किया जाता है, ठीक है। और इसका मेन एम क्या रह जाता है, कंजर्व करना, प्रमोट करना sustainable use of the natural resources is called a Ramsar site, ठीक है। तो इसका मेन एम क्या है उस वेटलैंड को रामसर साइट डेजिग्नेट करने का, कि हम उसकी हैबिटेट को, नेचुरल हैबिटेट को प्रोटेक्ट कर सके और उसका सस्टेनेबल यूज़ कर सके, ताकि हम और हमारी जो फ्यूचर जनरेशन है वो भी उसका लाभ उठा सके, ठीक है। सो रामसर कन्वेंशन जैसे कि मैंने आपको बताया ये इंटरनेशनल ट्रीटी है जिसके हम अंदर हम Ramsar Sites को डेजिग्नेट करते हैं और उसकी प्रोटेक्शन का आ, काम चलता है, ठीक है। सो रामसर कन्वेंशन को हम एक और नाम से जानते हैं, that is convention of the wetlands, ठीक है। रामसर कन्वेंशन को अगर कोई पूछे कि another name for Ramsar convention, that is convention of wetlands, ठीक है। अब बात आती है कि रामसर कन्वेंशन को रामसर क्यों कहा जाता है और ये कब अडॉप्ट हुआ था, ठीक है। सो आपके क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे है। सो रामसर कन्वेंशन को अडॉप्ट किया गया था एक ईरान की एक सिटी में, that is Ramsar, ठीक है। तो रामसर साइट या रामसर कन्वेंशन इसका नाम क्यों पड़ा, because ये जो रामसर कन्वेंशन है एक सिटी में अडॉप्ट किया जा गया था जो कि एक ईरान की सिटी थी, that is Ramsar. उसका नाम क्या था, रामसर था। So adopted in the Iranian city of Ramsar in 1971। Important है, याद रखिएगा कि रामसर कन्वेंशन कब अडॉप्ट, अडॉप्ट किया जाता है, ठीक है। तो स्टैटिक से जो करंट के क्वेश्चन होते हैं, जो स्टैटिक का पार्ट होता है वो करंट से निकल के आता है, ठीक है। तो आपको वो ना पूछ के कि कौन सी अभी वेटलैंड्स जो डेजिग्नेट हुई हैं, ये पूछ सकते हैं कि रामसर कन्वेंशन कब अडॉप्ट किया गया था, ठीक है। सो ये अडॉप्ट किया गया था 1971 में by UNESCO and came into force in 1975 में। अडॉप्ट ये 1971 में हो गया था, मगर लागू कब हुआ, 1975 में। तो कितने पॉइंट आपके क्लियर हो गए, रामसर साइट है क्या, रामसर कन्वेंशन है क्या, कब अडॉप्ट हुआ 1971 में, कौन सी सिटी, कौन सी कंट्री में, ईरान में, कौन सी सिटी में, रामसर में, ठीक है। तो रामसर एक ईरान की सिटी है, वहाँ पे ये अडॉप्ट हुआ, उसी के नाम पे इसका नाम पड़ा। और किसने अडॉप्ट किया ये, यूनेस्को ने, United Nation Education Scientific Culture Organisation ने, ठीक है। तो यूनेस्को का यहाँ पे इंपॉर्टेंट आपका हेडक्वार्टर, आपकी जो एग्जाम में हेडक्वार्टर फ्रीक्वेंटली पूछे जाते हैं, तो आपको पता होना चाहिए यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहाँ पे है। मैंने आपको बताया भी है, चलो मैं बता देती हूँ, that is Paris France में, ठीक है। पेरिस फ्रांस में यूनेस्को का हेडक्वार्टर है, ठीक है। सो ये फोर्स में कब आया, that is 1975 में।
अब हम बात करते हैं कि यूनेस्को कब एस्टेब्लिश हुआ था, ठीक है। ये भी आपके एग्जाम का क्वेश्चन बन सकता है, चाहे चाहे आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, ठीक है। तो कुछ बोलेंगे मैम ये इंपॉर्टेंट नहीं है, तो इस तरह से मत लेके चलो कि यही एग्जाम हमें क्लियर करना है, ठीक है। बहुत सारे एग्जाम आते हैं, ये तो श्योरिटी नहीं है कि इस एग्जाम के लिए आप प्रिपेयर करोगे तो इसके लिए हो जाएगा। पढ़ते रहो, कोई ना कोई चीज़ आपको किसी ना किसी एग्जाम में काम आ जाएगी, ठीक है। तो यूनेस्को आपका कब इस्टेब्लिश हुआ था, तो ये सिक्सटीन ऑफ नवंबर 1945 में इस्टेब्लिश हुआ था। याद रखेंगे 16 नवंबर 1945 में यूनेस्को इस्टेब्लिश हुआ था। और प्रेजेंट में इसकी कंट्रीज़ कितनी हैं, ठीक है, आई थिंक 193 से 195 इसके बीच में ही है, ठीक है। एक बार आप चेक कर लेंगे और कमेंट सेक्शन में लिखेंगे कि एग्जैक्ट इसकी मेंबर कंट्रीज़ कितनी हैं, ठीक है। सो क्लियर हो गए ये सारे पॉइंट आपको। अब बात आती है कि इंडिया ने कब साइन किया था, ठीक है। ये अडॉप्ट तो हो गया था 1971 में और फोर्स में आया था 1975 में। अब इंडिया ने कब रामसर कन्वेंशन को साइन किया गया था? So India sign the convention on first February 1982, ठीक है। याद रखेंगे 1982 फर्स्ट फरवरी 1982 में क्या किया था इंडिया ने, इस कन्वेंशन को साइन किया था, अडॉप्ट किया था, ठीक है। अब बात आती है इंपॉर्टेंट कि जो वर्ल्ड वेटलैंड डे है ये कब मनाया जाता है, ये टू फरवरी नाइनटीन, टू फरवरी को मनाया जाता है world wetland day, because Ramsar convention जो है वो दो फरवरी 1971 में ही अडॉप्ट किया गया था, ठीक है। सो यहाँ पे मैंने आपके नीचे लिखा भी हुआ है ये चीज़, ठीक है। तो यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है, आपको कुछ भी एक्स्ट्रा यहाँ पे करने की ज़रूरत नहीं है, आप ये पीडीएफ पढ़ लेंगे, आपके सारे पॉइंट यहाँ पे क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। सो वर्ल्ड वेटलैंड डे अगर कोई बोले तो कब मनाया जाता है, that is to फरवरी को, ओके। सो अभी थीम भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपकी थीम भी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि जो 2022 में जो टू फरवरी में वर्ल्ड वेटलैंड डे मनाया गया उसका थीम क्या था, ठीक है। तो थीम था wetland action for people and nature, ठीक है। Wetland action for people and nature ये रहा था आपका theme world, world wetland day का, जो कि 2022 में ऑब्जर्व किया गया। क्लियर यहाँ तक? अब नेक्स्ट हमारी बात आती है जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है आपको याद रखने हैं, ठीक है। सो आपके सारे क्वेश्चंस के आपको आंसर यहाँ पे मिलते जा रहे हैं, ठीक है। जो राम लार्जेस्ट रामसर साइट है इंडिया में तो वो कौन सी है, सुंदरबंस, ठीक है। सुंदरबंस जो है वो लार्जेस्ट रामसर साइट है इंडिया की। अब स्मॉलेस्ट भी देख लेते हैं। सो स्मॉलेस्ट कौन सी है, Renuka wetland. Renuka wetland is the smallest wetland in the India, situated in the state of Himachal Pradesh, ठीक है। तो ये कौन सी स्टेट में है, हिमाचल प्रदेश में। अब बात आती है कि जो फर्स्ट रामसर साइट इंडिया में ऐड ऑन हुई थी वो कौन सी थी, तो चिलिका लेक, ठीक है। आपका लेक भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो आपके एग्जाम में ये भी बन सकता है कि इनमें से आपको ऑप्शन दे देंगे, ठीक है, चार पांच ऑप्शन दे देंगे, उनमें से पूछेंगे कि इनमें से कौन सी लेक जो है वो पहली लेक जो रामसर साइट डेजिग्नेट हुई थी, ठीक है, पहली रामसर साइट डेजिग्नेट हुई थी, तो आंसर क्या आ जाएगा आपका? चिलिका लेक, जो कि कहाँ पे है? उड़ीसा में है, ठीक है। फर्स्ट रामसर साइट जो डेजिग्नेट हुई थी वो चिलिका लेक है, उड़ीसा में है। एंड अनदर, ये दो, दो जो साइट्स हैं वो एड ऑन हुई थी रामसर साइट में, that is first is Chilika lake, second is Keoladeo national park जो कि राजस्थान में है, ठीक है। तो दो पॉइंट आपको क्लियर हो गए यहाँ पे। पहला आ गया आपका लार्जेस्ट रामसर साइट कौन सी है, स्मॉलेस्ट वेटलैंड, अ, कौन सी है, फर्स्ट रामसर साइट कौन सी थी इंडिया की, that is Chilika lake जो कि उड़ीसा में है, Keoladeo national park that is Rajasthan में है। क्लियर। अब बात आती है यहाँ पे most important, that is most number of Ramsar site कौन सी स्टेट में है इंडिया में, ठीक है, सबसे ज़्यादा रामसर साइट, ठीक है, पहले तब, अ, यूपी था, ठीक है, पहले जब ये लास्ट वाली वेटलैंड्स अभी जो रिसेंटली हुई हैं 75 हुई हैं, उससे पहले जब थी तो उसमें पहले नंबर पे कौन था, यूपी था, जहाँ पे 10 रामसर साइट थी, मगर अभी तमिलनाडु की कुछ ऐड ऑन हो गई है। सो अभी most number of Ramsar site कौन सी स्टेट में है, that is in Tamil Nadu fort, यहाँ पे 14 रामसर साइट है, फॉलोड बाय the UP, यहाँ पे 10 रामसर साइट है, ठीक है। ये अभी की बात है, अगर कोई वीडियो इसको बाद में देखेगा तो शायद चेंज भी हो सकती है, ठीक है। सो अभी इसी दिन, इस दिन जब मैं ये वीडियो बना रही हूँ तो इस समय तमिलनाडु में सबसे ज़्यादा रामसर साइट्स है। क्लियर यहाँ तक। अब बारी आती है हमारी, सो नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारा that is first Ramsar site जो वर्ल्ड की वो कौन सी है, that is Coburg peninsula जो कि ऑस्ट्रेलिया में है, और इसको डेजिग्नेट कब किया गया था, 1974 में, ठीक है। तो first Ramsar site in world is Coburg Peninsula that is in Australia and is designated in 1974, ठीक है। Largest, uh, largest number of wetlands कौन सी कंट्री में, सबसे ज़्यादा वेटलैंड कौन सी कंट्री में है, that is United kingdom की कंट्री में है, और कितनी नंबर ऑफ रामसर साइट है वहाँ पे, 175 रामसर साइट्स है, ठीक है। तो सारे पॉइंट्स यहाँ पे आपके क्लियर हो गए। Most number of Ramsar site India में कहाँ पे है, लार्जेस्ट नंबर ऑफ वेटलैंड्स, अ, किसी कंट्री में तो वो कौन सी कंट्री है, that is United Kingdom, 175 है। फर्स्ट रामसर साइट वर्ल्ड की कौन सी है, that is Coburg peninsula जो कि ऑस्ट्रेलिया में है, और फरवरी 2 को इंटरनेशनल वेटलैंड डे मनाया जाता है, ये मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ because Ramsar convention जो साइंड हुआ था फेब 2 1971 को वर्ल्ड वेटलैंड डे के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले हमारे पास, यहाँ से पढ़ाती हूँ मैं आपको, रुको एक मिनट, ठीक है। तो यहाँ से पढ़ाती हूँ। अ, सबसे पहले देखो इसी साल जो फोर्टी सेवन्थ, ठीक है, forty seventh wetland I think, अ, इसी साल हुई थी ये, forty seventh wetland Haiderpur wetland थी, ये फोर्टी सेवन नंबर की थी, जो कि यूपी के जो एक रामसर साइट है वो ऐड हुई थी, तो ये फोर्टी सेवन्थ वेटलैंड थी।
उसके बाद 48 नंबर की जो वेटलैंड है that is Khijadiya wildlife sanctuary जो कि गुजरात की थी, वो रामसर साइट डेजिग्नेट हुई थी। और उसके बाद forty ninth Ramsar site designate हुई थी that is Bakhira wildlife sanctuary UP की थी। ठीक है, ये नोट करेंगे आप। फोर्टी सेवन्थ नंबर की अगर कोई बोले वेटलैंड कौन सी थी, that is Haiderpur wetland UP की थी। फोर्टी एट्थ नंबर की खिजरिया वाइल्ड लाइफ सेंचुरी गुजरात की थी और फोर्टी नाइन नंबर की बखीरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी यूपी की थी। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हुआ। उसके बाद ठीक है, तो कितनी थी पहले 49 थी, उसमें पाँच और ऐड हुई। ठीक है, पाँच और ऐड हुई और उसके बाद कितनी हो गई हमारी, ये हो गई हमारी 54। ठीक है, तो ये 54 पाँच लगा के हो गई। ठीक है, देखते रहिए आप किस तरह से चलेगा। तो इसमें से तमिलनाडु की पिचावरम मैंग्रोव एक ये थी और नेक्स्ट आ जाएगी हमारी तमिलनाडु की ही Pallikaranai marsh and next is Karaikal bird sanctuary. ठीक है, तो तीन यहाँ पे तमिलनाडु की एड ऑन हुई थी। उसके बाद मध्य प्रदेश की साखिया सागर लेक जो है वो रामसर साइट डेजिग्नेट हुई और मिजोरम की जो पाला वेटलैंड है वो हुई। ठीक है, तो पहले कितनी थी हमारे पास, 49 थी, प्लस इसमें फाइव एड ऑन हुई है, तो अब कितनी हो गई है हमारे पास, 54 हो गई है। ठीक है, तो उसके बाद तो पहले हम देख लेते हैं जो साख्य सागर लेक हमने बोला जो मध्य प्रदेश में है, तो ये कौन से नेशनल पार्क में है ये भी पूछा जा सकता है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, जो स्टैटिक का पार्ट बन सकता है, that is Madhav national park में है ये साख्या सागर लेक। ठीक है, यहाँ पे देखो ये हमने जो पढ़ी मध्य प्रदेश की साख्या सागर लेक, ओके, तो ये हमने कर लिया कवर। उसके बाद टेन और ऐड हुई। ठीक है, तो अभी हमारे पास कितनी थी, forty nine plus five that is fifty four, उसमें हमने टेन और ऐड की, उसके बाद कितनी होगी हमारी सिक्सटी फोर हो गई। ठीक है, तो अभी टेन कौन सी हुई थी ऐड, that is Kothankulam bird sanctuary जो तमिलनाडु की थी, वेम्बनाड वेटलैंड कॉम्प्लेक्स जो तमिलनाडु का था, विलोड बर्ड सेंचुरी तमिलनाडु की, when Vedanthangal bird sanctuary Tamil Nadu की, उद्यमर्थमपुरम बर्ड सेंचुरी तमिलनाडु की, और Gulf of Mannar marine biosphere reserve ये भी तमिलनाडु की, सतकोसिया जॉर्ज ये उड़ीसा का, नंदा लेक गोवा की। ठीक है, पूछ सकते हैं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि गोवा सी गोवा की कौन सी लेक जो है वो रामसर साइट में डेजिग्नेट हुई है। ठीक है, तो नंदा लेक कौन सी आएगी, गोवा की, रंगनथिट्टू, ठीक है, रंगनथिट्टू बर्ड सेंचुरी कर्नाटका की, सिरपुर वेटलैंड मध्य प्रदेश की। ठीक है, तो ये टेन और एड ऑन हुई थी, तो ये आपको पढ़ना पड़ेगा, एक दो बार पढ़ेंगे तो थोड़ा आपको याद होना शुरू हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद बात आती है, अब उसमें हमारे पास कितनी हो गई थी अभी, 49 थी, उसके बाद 5 ऐड ऑन हुई, कितनी हुई, 54 हुई, उसमें 10 और ऐड ऑन हुई, that is 64 हो गई। अब 64 में 11 और ऐड ऑन हुई और टोटल हो गई हमारे पास 75 wetlands, because to celebrate the 75 fifth year of independence. ठीक है, तो 11 जो नई साइट्स अभी ऐड ऑन हुई है, अभी रिसेंटली जो ऐड ऑन हुई है लास्ट में, उसमें से चार तमिलनाडु की हैं, थ्री उड़ीसा की हैं, टू जम्मू कश्मीर की भी हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाती है ये वाली आगे वाली स्लाइड आपके लिए। दो जम्मू कश्मीर की हैं और one each in Madhya Pradesh and Maharashtra, एक एक मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र की, ठीक है। तो टोटल कितनी हो गई हमारे पास, सेवेंटी फाइव रामसर साइट हो गई है, ठीक है। क्लियर यहाँ तक, बहुत इंपॉर्टेंट है because क्यों किया गया है ये, तो हमारा एक टारगेट था कि सेवेंटी फिफ्थ ईयर ऑफ इंडिपेंडेंस में हम अपनी जो रामसर साइट हैं वो कितनी कर देंगे, सेवेंटी फाइव कर देंगे, ठीक है। तो अभी टोटल एरिया जो अंडर रामसर साइट इंडिया में वो कितना आ जाएगा, that is one three two six six seven seven hectares आ जाएगा, ठीक है। तो thirteen lakh twenty six thousand six hundred seventy seven hectares जो एरिया है इंडिया में वो अंडर रामसर साइट आता है, इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ओके। तो क्लियर, आगे हम ग्यारह जो न्यू साइट्स एड ऑन हुई हैं वो देख लेंगे। तो उड़ीसा की तीन साइट्स हमने बोला, that is Tampara lake, Hirakud reservoir and Anu Ansupa lake, ठीक है। Tampara lake, Hirakud reservoir and Ansupa lake ये उड़ीसा की आगे। हमने बोला कि मध्य प्रदेश में एक है, that is Jaswant सागर जो है वो मध्य प्रदेश में है, जसवंत सागर वेटलैंड मध्य प्रदेश में है। Chitrangudi bird sanctuary, Suchindram Thirur wetland complex, okay. तो यहाँ मिस्टेक हुई, तमिलनाडु है यहाँ पे, महाराष्ट्र नहीं है, ठीक है। तो या आप इसको करेक्ट कर लेंगे प्लीज़, कोई नहीं बोलेगा कि मैंने गलत बताया है, ये तमिलनाडु की है, that is Veduvur bird sanctuary and Kanjiran Kanjikuran Kulam bird sanctuary, ये चारों की चारों कहाँ पे हैं, तमिलनाडु की हैं, महाराष्ट्र नहीं, महाराष्ट्र की नहीं है, ठीक है। तो महाराष्ट्र की एक ही है, that is then creek जो है रामसर साइट, ये महाराष्ट्र की है। और जम्मू कश्मीर की जो है that is Hygam wetland conservation reserve and Shalbagh wetland conservation reserve, ठीक है। तो इन सब की हमने डिस्ट्रिक्ट तो नहीं पढ़ी because फिर बहुत ज़्यादा हो जाता है, मगर जम्मू कश्मीर की ये वाली वेटलैंड कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है ये इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा, ये आपके एग्जामिनेशन में क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा, ठीक है। तो इवन रामसर साइट बनने से पहले भी ये आपके एग्जाम का पार्ट बन चुके हैं, तो अब तो ये सुपर इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, ठीक है। तो बताइए मुझे हिगम वेटलैंड कंजर्वेशन रिजर्व कौन सी डिस्ट्रिक्ट है, कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है जम्मू कश्मीर की, ये बता देती हूँ। दोनों जो है कश्मीरी वेटलैंड्स हैं ये, ये बता देती हूँ। चलो कश्मीर के जो फ्रेंड्स हैं वो कमेंट करके बताएं, तो जिनको नहीं पता है वो मैं बता देती हूँ। तो हिगम वेटलैंड कहाँ पे है, बारामूला में है, ठीक है। तो it is in Baramulla. अब मुझे कोई बता सकता है कि बारामूला में एक और वेटलैंड है, उसका नाम क्या है? चलिए बताइए मुझे कमेंट सेक्शन में। ओके, सो मैं ही बता देती हूँ। तो हिगम के आ, साथ साथ एक और भी वेटलैंड है बारामूला में, that is Mirgund.
इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। मिरगुंड जो वेटलैंड है ये भी बारामूला की है। अब मैं आपको यहाँ पे एक ट्रिक बताती हूँ, ठीक है। देखो यहाँ पे हिगम का हाई ले लेंगे और मिरगुंड का मीर ले लेंगे, मीरा मीरा बना देंगे इसको, ठीक है। और बारामूला का हम बारह लिख देंगे, ठीक है। तो आपके कोई दोस्त है, आपको बोल रही, आपके घर में आई है, आप आपको बोलती है कि चलो घूमने चलते हैं, ठीक है। तो आप बोलते हो हाय मीरा बारह बजे आना। क्या बोलोगे? बारह बजे आना। हाय मीरा बारह बजे आना। हाय से क्या हो गया? हिगम हो गया। मीरा से क्या हो गया? मिरगुंड वेटलैंड हो गया। और बारह से क्या हो गया? बारामूला डिस्ट्रिक्ट हो गया जम्मू कश्मीर की, ठीक है। तो हाय मीरा बारह बजे आना, हिगम, मिरगुंड, और ये दोनों के दोनों कहाँ पे है? बारामूला में। अब Shalbagh wetland conservation reserve. So next आती है हमारी शालबाग वेटलैंड कंजर्वेशन रिजर्व। तो ये कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है? That is in the Ganderbal district. Okay, so ये गांदरबल डिस्ट्रिक्ट में है। तो इसको किस तरह से याद रखेंगे? देखिए शॉल होता है जो कश्मीरी शॉल होता है, ठीक है। तो शॉल गंदा, ठीक है, गांदरबल को क्या लिखेंगे हम? गंदा लिखेंगे, ठीक है। तो हम बोलेंगे कि शॉल गंदा नहीं होना चाहिए। कैसा नहीं होना चाहिए? जो शॉल है वो गंदा नहीं होना चाहिए, क्योंकि गंदी चीज़ें हमें पसंद नहीं है। तो धुला होना चाहिए, बिल्कुल साफ सुथरा। तो हम बोल रहे हैं शॉल गंदा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो शॉल गंदा नहीं होना चाहिए मतलब शॉल मतलब शालाबाग वेटलैंड और गंदा मतलब गांदरबल, ठीक है। अब आते हैं बात total Ramsar site in Jammu Kashmir. Important हो जाता है जानना कि जम्मू कश्मीर में जो रामसर साइट है वो कितनी है, ठीक है। So the number of Ramsar site in Jammu Kashmir raise to five. अब तो कितनी हो गई है? पाँच हो गई है। तीन पहले की थी तो अभी टोटल कितनी हो गई है? पाँच हो गई है। एक तो हो गया हमारा जो अभी हमने पढ़ा शालबाग वेटलैंड रिजर्व हो गया। दूसरा क्या हो गया हमारे पास? That is Higam wetland conservation reserve, ठीक है, हिगम हो गया और दूसरा शालबाग हो गया और तीसरा हमारे पास हो गया अभी सुरिनसर मानसर जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये पहले की ही रामसर साइट डेजिग्नेट की गई है, ठीक है। सुरिनसर मानसर जो कि उधमपुर, सांबा और जम्मू रीजन में पड़ती है सुरिनसर मानसर वेटलैंड सेंचुरी। और होकरसर जो कि श्रीनगर में है, होकरसर वेटलैंड कहाँ पे है? श्रीनगर में है। और बुलर लेक आपको पता ही है, that is in the Bandipora district. Okay, तो अभी टोटल कितनी हो गई हमारी? पाँच हो गई। अब लद्दाख की भी बात कर लेते हैं, because Ladakh के भी जो क्वेश्चन है हमारे एग्जाम में बनते हैं, that is Tso Moriri and Tsho lake जो है वो हमारी रामसर साइट है लद्दाख में, ठीक है। तो सो फ्रेंड्स ये थी आज की वीडियो। I hope आपने कुछ नया सीखा होगा और अगर आपके एग्जाम में इसमें से कोई भी क्वेश्चन बनता है और अगर आपकी सक्सेस में मेरा थोड़ा सा भी पार्ट रहता है तो वो मेरे लिए सबसे बड़ी सक्सेस होगी, ठीक है। तो इसमें से एक ना एक क्वेश्चन आपका ज़रूर बनेगा, आप इसको अच्छे से पढ़िए, पूरे मैंने आपको नोट्स प्रोवाइड कर दिए यहाँ पे, ठीक है। सो बाकी आप खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए, सबसे प्यार करिए और सबके साथ अच्छे से रहिए, ठीक है। और मैं आपको बता दूँ पॉलिटी के आपकी वीडियो आ जाएगी, जल्दी ही आ जाएगी, because मगर एक प्रॉब्लम है हमारे घर में, इलेक्ट्रिसिटी नहीं है कल की, सो लैपी अभी चार्ज नहीं हो पा रहा है, तो जैसे ही चार्ज होता है तो मैं आपकी नेक्स्ट वीडियो बनाना शुरू कर दूंगी, ठीक है। सो आप अच्छे से पढ़िए, सारे टॉपिक्स मैं आपके कवर कर दूंगी, आप विश्वास रखिए, ठीक है guys, bye bye, take care.